नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए 7 जुलाई 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के द्वारा कब तक सभी बसों को इलेक्ट्रिक करने का लक्ष्य रखा गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा, यानी 2030 तक प्रदेश की सभी डीजल बसों को इलेक्ट्रिक बसों में करने का लक्ष्य रखा गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA इलेक्ट्रिक वाहन पॉलिसी 2022 में 15 से 40 लाख तक की इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने पर कितने प्रतिशत की छूट दी जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 15%। प्रदेश की इलेक्ट्रिक वाहन पॉलिसी 2022 के तहत 15 से 40 लाख तक की इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने पर 15% तक की छूट दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग स्टेशन किस जिले में बनाया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका HARYANA के गुरुग्राम जिले में, जो कि देश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का पहला इलेक्ट्रिकल स्टेशन किस जिले में लगाया गया है? तो दोस्तों प्रदेश का पहला इलेक्ट्रिक स्टेशन पंचकुला जिले में लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला एक्स्ट्रा ग्रीन डीजल का ट्रायल कहां पर किया गया है? तो दोस्तों देश का पहला एक्स्ट्रा ग्रीन डीजल का ट्रायल बल्लभगढ़ से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल पंजीकरण में HARYANA किस स्थान पर है? तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल व्हीकल पंजीकरण में HARYANA 10वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के द्वारा एशियन, पैरा एशियन, कॉमनवेल्थ और पैरा कॉमनवेल्थ गेम्स में चयनित होने वाले खिलाड़ियों को सरकार के द्वारा कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी दो लाख पचास हजार रुपये की राशि सरकार के द्वारा एशियन, पैरा एशियन, कॉमनवेल्थ और पैरा कॉमनवेल्थ गेम में चयनित होने वाले खिलाड़ियों को सरकार के द्वारा दो लाख पचास हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले की रहने वाली दर्शना देसवाल के द्वारा नेशनल मास्टर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जैवलिन थ्रो में रजत पदक जीता गया है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा HARYANA के पानीपत जिले के रहने वाली दर्शना देसवाल के द्वारा नेशनल मास्टर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जैवलिन थ्रो में रजत पदक जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में HARYANA के द्वारा कितने मेडल जीते गए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका एक सौ सैंतीस पदक। HARYANA प्रदेश के द्वारा एक सौ सैंतीस पदक जीते गए और इन एक सौ सैंतीस पदकों में से बावन पदक तो गोल्ड मेडल है आपके, 39 सिल्वर और 46 ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। टोटल एक सौ सैंतीस पदक जीते गए और HARYANA चौथे नंबर के खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहले नंबर पर रहा है, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर कर्नाटक राज्य रहा है। और इसका आयोजन HARYANA के पंचकुला जिले में किया गया था और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला संस्करण 2018 में दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का शुभंकर क्या था? तो दोस्तों 2021 का शुभंकर था धाकड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैवलिन थ्रो दिवस कब मनाया जाएगा? तो दोस्तों जैवलिन थ्रो दिवस को 7 अगस्त को मनाया जाएगा, क्योंकि इस दिन नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए इन्होंने 87.58 मीटर जैवलिन थ्रो फेंक कर भारत के लिए गोल्ड मेडल दिलाया था। तो इसी के उपलक्ष्य में सरकार के द्वारा 7 अगस्त को जैवलिन थ्रो दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाओ नुर्मी गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा के द्वारा कौन सा मेडल जीता गया? तो दोस्तों पाओ नुर्मी गेम्स में नीरज चोपड़ा के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया और नीरज चोपड़ा के द्वारा इस गेम्स में 89.30 मीटर भाला फेंका गया है, जिसमें नीरज चोपड़ा को सिल्वर मेडल मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टॉकहोम डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा के द्वारा कौन सा पदक जीता गया? तो दोस्तों स्टॉकहोम डायमंड लीग में भी नीरज चोपड़ा के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया, लेकिन इसमें नीरज चोपड़ा के द्वारा 89.94 मीटर भाला फेंका गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA में भीम अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा HARYANA में भीम अवार्ड की शुरुआत 2001 से की गई थी और भीम अवार्ड राज्यपाल के द्वारा प्रदान किए जाते हैं। और HARYANA में भीम अवार्ड यानी चार वर्षों के बाद HARYANA में बावन खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में फल उत्सव 2022 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कुरुक्षेत्र जिले में फल उत्सव 2022 का आयोजन किया गया है। और कुरुक्षेत्र जिले की स्थापना आपकी 23 जनवरी 1973 को हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के द्वारा अमरूद का बाग लगाने वाले किसानों को प्रति एकड़ प्रोत्साहित के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका दस हजार पाँच सौ रुपये, जो कि सरकार के द्वारा अमरूद के बाग लगाने वाले किसानों को प्रति एकड़ प्रोत्साहित राशि प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में फलों का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है? तो दोस्तों प्रदेश के यमुनानगर जिले में फलों का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, जबकि सबसे कम उत्पादन महेंद्रगढ़ जिले में होता है। अगर खट्टे फलों की बात की जाए तो HARYANA के सिरसा जिले में खट्टे फलों का उत्पादन सबसे ज़्यादा किया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा फलों का व सब्जियों का उत्पादन HARYANA के यमुनानगर जिले में होता है, जबकि सबसे कम महेंद्रगढ़ जिले में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री बागवानी योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों मुख्यमंत्री बागवानी योजना की शुरुआत 2021 में हुई थी, यानी 1 जनवरी 2021 को मुख्यमंत्री बागवानी योजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA भावांतर भरपाई योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों भावांतर भरपाई योजना की शुरुआत 2018 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में 14 अगस्त को हिंदुस्तान पाकिस्तान विभाजन के समय बलिदान देने वाले व्यक्तियों की याद में विभीषिका दिवस मनाया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कुरुक्षेत्र जिले में 14 अगस्त को हिंदुस्तान व पाकिस्तान के विभाजन के समय बलिदान देने वाले व्यक्तियों की याद में विभीषिका दिवस मनाया जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? तो दोस्तों HARYANA का सबसे बड़ा मंदिर बिरला मंदिर है और ये कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है और इसका निर्माण श्री जुगल किशोर बिरला के द्वारा करवाया गया था। और इस मंदिर की विशेषता यह है कि इनकी दीवारों पर गीता के सभी 18 अध्याय लिखे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का एकमात्र जिला जिसके नाम से कोई भी विधानसभा नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका कुरुक्षेत्र जिला, यानी HARYANA का एकमात्र ऐसा जिला है जिसके नाम से कोई भी विधानसभा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी मंडी, अनाज मंडी कहाँ पर स्थित है?
तो दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी मंडी कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA का ताजमहल कहलाता है। तो दोस्तों, HARYANA के थानेसर में स्थित शेख चिल्ली का मकबरा HARYANA का ताजमहल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के भिवानी जिले के कितने मुक्केबाजों का चयन प्रथम international elite men and women boxing tournament में एलार्डो कप में हुआ है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा, यानी पाँच खिलाड़ियों का चयन प्रथम international elite man and women boxing tournament Elardo cup में हुआ है और इस टूर्नामेंट का आयोजन कजाकिस्तान में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता में कौन सा राज्य विजेता बना है? तो दोस्तों, टी ट्वेंटी दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता में HARYANA राज्य विजेता बना है, जबकि दूसरे नंबर पर दिल्ली रहा है, यानी उप विजेता दिल्ली रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के कितने खिलाड़ियों के यानी बावन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? चार वर्षों के बाद HARYANA में बावन खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया गया है और भीम अवार्ड की शुरुआत HARYANA में 2001 से हुई थी और भीम अवार्ड राज्यपाल के द्वारा प्रदान किए जाते हैं और साथ में पाँच लाख रुपए की राशि भी भीम अवार्ड से सम्मानित होने वाले खिलाड़ियों को दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में पहली बार तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? तो दोस्तों, HARYANA के सोनीपत जिले में पहली बार तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजरंग पुनिया व रवि दहिया का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों, इन दोनों खिलाड़ियों का संबंध कुश्ती से है और बजरंग पुनिया के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था, जबकि रवि, रवि दहिया के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहरीन के मनामा में आयोजित अंडर 15 एशियन कुश्ती प्रतियोगिता में HARYANA के खिलाड़ियों के द्वारा कितने पदक जीते गए? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी सात पदक जीते गए बहरीन के मनामा में आयोजित अंडर 15 एशियन कुश्ती प्रतियोगिता में, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा। बहरीन के मनामा में आयोजित अंडर 15 एशियन कुश्ती प्रतियोगिता की फ्री स्टाइल वर्ग में पहलवानों ने 10 में से 4 स्वर्ण, 2 रजत और 1 कांस्य सहित 7 पदक अपने नाम किए हैं, यानी टोटल 7 पदक जीते हैं।
भारतीय पहलवानों ने एक सौ चौरासी अंक अर्जित कर पहला स्थान हासिल किया है, यानी अंडर 15 एशियन कुश्ती प्रतियोगिता में भारत पहले नंबर पर रहा है। इससे पहले महिला पहलवानों ने 10 में से 6 स्वर्ण और 3 रजत समेत यानी कुल 9 पदक जीते थे। 3 से 4 जुलाई को मनामा शहर में हुई अंडर 15 एशियन कुश्ती प्रतियोगिता में सभी पहलवानों ने देश को गौरवान्वित किया है। ईरान एक सौ चौरासी अंकों के साथ दूसरे स्थान पर, जबकि कजाकिस्तान एक सौ सैंतालीस अंकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। फ्री स्टाइल के मुकाबले में ईश्वर ने 44 किलोग्राम कैटेगरी में, अंकुश ने 57 किलोग्राम में, तनिष्क ने 62 किलोग्राम में और विवेक ने 75 किलोग्राम में स्वर्ण मेडल जीता है। सलीम के द्वारा 52 किलोग्राम कैटेगरी में व बादल 85 किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, जबकि निशांत ने 68 किलोग्राम में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है, यानी टोटल आपके 7 पदक जीते गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की प्रथम भीम अवार्ड से सम्मानित होने वाली महिला कौन है? तो भीम अवार्ड से सम्मानित होने वाली महिला है गीता जुत्सी, जो कि गुरुग्राम जिले से संबंधित है और प्रदेश में भीम अवार्ड की शुरुआत 2001 से की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, कृपया कमेंट करके जरूर बताएँ कि HARYANA प्रदेश का देश भर में स्टार्टअप में कौन सा स्थान रहा है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, स्टार्टअप में HARYANA का देश भर में तीसरा स्थान रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपको कल की वीडियो में पूछा गया था कि HARYANA के किस जिले की रहने वाली राधिका के द्वारा एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में 65 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी रोहतक जिले की रहने वाली राधिका के द्वारा एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 की 65 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता गया है। और रोहतक जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और HARYANA के दो मात्र ऐसे जिले जिसकी सीमा अन्य दूसरे राज्यों के साथ नहीं लगती, रोहतक और चरखी दादरी ऐसे दो जिले हैं जिनकी सीमा अन्य दूसरे राज्यों के साथ नहीं लगती है।
सोनीपत जिले की स्थापना आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी और सोनीपत जिले को सोने का शहर व एजुकेशन सिटी भी कहा जाता है। रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से जानते हैं। पानीपत जिले की स्थापना आपकी उन्नीस सौ निवासी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी, यानी HARYANA का एकमात्र ऐसा जिला जिसका दो बार गठन किया गया वह पानीपत जिला है, उन्नीस सौ निवासी में और उन्नीस सौ बानवे में। नेक्स्ट आपका ऑप्शन डी यानी जींद जिले की स्थापना आपकी उन्नीस सौ छियासठ में की गई थी और जींद जिले को जयंती देवी नगर और HARYANA का हरदिया भी कहा जाता है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।